देखिए, आज के बैग बनाने के लिए हमने ये क्विल्टेड पीस लिया है और इसका मेजरमेंट है सात इंच बाय नौ इंच। हम पॉकेट बनाएंगे, तो इसकी हाइट है सात इंच और विड्थ है नौ इंच। सेम साइज़ का हमने अस्तर लिया, ऊपर से हमने सवा इंच मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की है और ये नौ इंच इसकी हमने zipper ली है और ये हम अस्तर के साथ ही कटिंग करेंगे। ऐसे दोनों को हम साथ में कटिंग करेंगे। देखिए, ये कटिंग होने के बाद ये नौ इंच की zipper सीधी साइड इसके ऊपर, बैक साइड में अस्तर का पीस, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए, यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद यहाँ पर भी हम सिलाई करेंगे। देखिए, यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद यहाँ से सीधी साइड करते हैं। सीधी साइड करने के बाद यहाँ टॉप स्टिच, यहाँ से ऐसे हम सिलाई करेंगे। देखिए, यहाँ हमने टॉप स्टिच किया और दोनों साइड से सिलाई की, यहाँ हमने सिलाई नहीं की है, ये हम जोड़ेंगे तभी इसके ऊपर करेंगे। इसके बाद ये दूसरी साइड हम यहाँ जोड़ेंगे। देखिए, यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ये अस्तर ऊपर की साइड में, फैब्रिक ऊपर की साइड में, यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए, ऐसे हमने यहाँ से रनर डाला और रनर डालने के बाद अगर आपके पास फैब्रिक है तो यहाँ आप इसे फैब्रिक की पाइपिंग कर सकते हैं। यहाँ हमने ये तैयार पाइपिंग ली है तो यहाँ से यहाँ तक हम जोड़ देंगे। देखिए, इसके बाद एक हमने ये पीस लिया है, क्विल्टेड पीस लिया है बड़ा, और इसका मेजरमेंट है 25 इंच बाय 32 inch, 32 inch by 25 inches का एक पीस हमने लिया है। और यहाँ से ये 25 इंच साइड है और ये हमने फोल्ड किया, 32 इंचेस की साइड है ये, ये हमने फोल्ड किया और ऐसा हमने ये सेंटर का मार्क किया है। इसके ऊपर सेंटर से 4 इंच, यहाँ से 4 इंच हमने एक लाइन ड्रॉ की है दोनों साइड में। इसके बाद ऊपर से हमने 4 इंच का मार्क किया, यहाँ से हमने 4 इंच का मार्क किया, ऐसा ही मार्क हमने यहाँ किया है, 4 इंच मार्क, 4 इंच का मार्क, और यहाँ पर भी हमने एक सेंटर का मार्क किया है। तो ये हम ऐसे रखेंगे। ये 25 इंच की साइड है। देखिए, ये हम पॉकेट लेंगे, ये ऐसे फोल्ड करती हूँ एक साइड में, यहाँ हमने 4 इंच का मार्क किया, यहाँ पर भी हमने 4 इंच का मार्क किया। ये हम ऐसे रखेंगे। ये स्पेस 8 इंच की है और ये साइड 9 इंच की है। ये मार्किंग के बाहर आधा इंच, यहाँ से आधा इंच हम छोड़ेंगे ऐसे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ और यहाँ।
देखिए ऐसे हमने ये पॉकेट जॉइन किया और ये पॉकेट जोड़ने के बाद देखिए ऐसे एक साइड में। इसके बाद ये हमने हंड्रेड इंचज़ का बेल्ट लिया है। यहाँ अगर आपके पास फैब्रिक है तो भी आप बेल्ट फैब्रिक का बेल्ट बना सकते हैं। तो ये हमने तैयार बेल्ट लिया है हंड्रेड इंचज़ का। इसके दोनों साइड हम पहले जोड़ देंगे ऐसे। यहाँ देखिए, यहाँ हमने सिलाई की। इसके बाद ऐसे बेल्ट टर्न करेंगे और इसके अपोजिट साइड में देखिए ऐसे, और इसके अपोजिट साइड में हम मार्क करेंगे ऐसे। यहाँ हम मार्क करेंगे ऐसे। इसके बाद ये पीस हमने यहाँ यहाँ से चार इंच का मार्क किया और ये 25 इंच की साइड, ये 32 इंचज़ की साइड, यहाँ पर भी हमने सेंटर का मार्क किया है। ये हमने सेंटर का मार्क किया है। तो यहाँ ये साइड हम ऐसे नीचे रखेंगे, यहाँ रखेंगे और ये जो मार्क है ये साइड हम यहाँ रखेंगे और ऐसे ही यहाँ से जो चार इंच का मार्क है वहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही ऐसे ही दूसरी साइड में। देखिए ऐसे हमने ये बेल्ट जॉइन किया यहाँ से यहाँ तक। यहाँ पर भी हमने चार इंच का मार्क किया था। तो ये बेल्ट जोड़ने के बाद इसी के साइज़ का 25 इंच बाय 32 इंच, 32 इंच बाय 25 25 इंचज़ का एक अस्तर का पीस हमने लिया है और 25 इंचज़ की zipper, ये 25 इंचज़ की zipper हमने ली। तो हम ऐसे जोड़ेंगे। देखिए यहाँ सीधी साइड फैब्रिक के ऊपर ये 25 इंचज़ की साइड है और इसके ऊपर ये अस्तर की सीधी साइड सिलाई हम करेंगे। देखिए ऐसे हमने एक साइड में zipper जॉइन की। इसके बाद ये zipper हम सेपरेट करेंगे दूसरी साइड और यहाँ जोड़ेंगे। यहाँ दूसरी साइड में सीधी साइड नीचे रहेगी, हम यहाँ जोड़ेंगे। और ये जो अस्तर है ऐसा ही अस्तर देखिए ऐसे हमने ऐसे हमने सिलाई की थी, तो ऐसा ही अस्तर हम लेंगे। यहाँ दूसरी साइड में zipper के ऊपर ऐसे रखेंगे ऐसे और सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ पर भी सिलाई की, यहाँ सिलाई की। इसके बाद ये अस्तर हम यहाँ से ये बैक सीधी साइड करेंगे ऐसे।
देखिए ऐसे हमने सीधी साइड किया। इसके बाद यहाँ से ये अस्तर नीचे जाएगा, यहाँ टॉप स्टिच और ये अस्तर और फैब्रिक हम दोनों साइड से जोड़ेंगे और यहाँ आने के बाद यहाँ पर भी हम ऐसे टॉप स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ टॉप स्टिच किया और ये अस्तर और फैब्रिक साथ में जॉइन किया। देखिए ऐसे। और ये होने के बाद यहाँ ऐसे हम पहले हमने मार्क किया है सेंटर का, फिर भी हम एक बार फिर से देखिए ये हमने सेंटर का मार्क किया, ऐसे ही यहाँ ऐसे रखा हाथ और यहाँ पर भी हमने सेंटर का मार्क किया और दोनों साइड से हमने एक एक रनर डाले हैं। और ये होने के बाद हम उल्टी साइड करेंगे। देखिए ऐसे हमने उल्टी साइड किया और ये zipper और ये जो हमने सेंटर का मार्क किया है ये हम ऐसे रखेंगे। देखिए ऐसे यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये zipper और ये सेंटर का मार्क एक साथ हम रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए ये फैब्रिक हमने three inch by three inch के ये दो पीसेस लिए और यहाँ से हमने इसे सिलाई करके ये दो पट्टियाँ बनाए हैं। यहाँ आप चाहे तो ऐसे फोल्ड कर सकते हैं। और ये जो zipper है यहाँ पहले सिलाई कर सकते हैं या तो इसके साथ रखेंगे तो इसके साथ सिलाई कर सकते हैं। देखिए ऐसे हमने दोनों साइड जॉइन किए और ये सिलाई के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो भी हमने एक लाइन में कटिंग किया है। इसके बाद ये zipper हम ओपन करेंगे और ये जो belt है ये हम ऐसे बीच में रखेंगे, यहाँ ऐसे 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 रखेंगे। और ये होने के बाद देखिए यहाँ ये हमने एक चार इंच बाय चार इंच का एक पीस कटिंग करके रखा है। ये सिलाई के ऊपर ऐसे हम रखेंगे यहाँ से, और ये, ये यहाँ जो सिलाई है इसके ऊपर हम रखते हैं और इसके ऊपर हम मार्क करेंगे ऐसे। ऐसा ही मार्क हम यहाँ करेंगे, यहाँ और यहाँ। ऐसे चारों कॉर्नर्स के ऊपर हमने मार्क किया, इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे।
देखिए, ये चारों कॉर्नर्स हमने कटिंग किए हैं और ये होने के बाद हम यहाँ पाइपिंग करेंगे। आप अस्तर के लिए जो फैब्रिक लेंगे उसकी भी पाइपिंग कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। ये ऐसे हमने दोनों साइड में पाइपिंग की। इसके बाद ये कॉर्नर्स के ऊपर हम ऐसे सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे ऐसे हम चारों कॉर्नर्स के ऊपर, लेकिन ये सिलाई हम ऐसे नीचे रखेंगे, नीचे की साइड में। देखिए ऐसे हमने चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई की। ये सिलाई होने के बाद सिलाई के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम कट करेंगे और इसी के जैसे हम इसके ऊपर पाइपिंग करेंगे। देखिए यहाँ हमने ये चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई की, पाइपिंग की है। तो अंदर से बैग बहुत सुंदर हो गई। तो यहाँ से हम सीधी साइड करेंगे। देखिए इसे हमने सीधी साइड की, यहाँ से हम बंद करेंगे। तो ये बैग हमारी कंप्लीट हो गई। देखिए ऐसे हमने एक फ्रंट साइड में पॉकेट बनाया है, छोटी बैग है तो हमने एक ही पॉकेट बनाया है। ऐसा ही पॉकेट आप बैक साइड में बना सकते हैं और अंदर की साइड में भी एक छोटा सा पॉकेट बना सकते हैं। तो ये एक दो दिन के लिए आप इसमें कपड़ा भर के ट्रैवलिंग में लेके जा सकते हैं। इतनी बहुत सुंदर सी बैग वन पीस में बनी है।